तो नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऐसी कंपनी के बारे में जो सस्ती भी है और बढ़िया भी है। कंपनी के पास में काफ़ी स्ट्रॉन्ग ब्रांड है, कंपनी का बहुत अच्छा मार्केट शेयर है, उसके अलावा कंपनी के जो प्रॉफिट मार्जिन है वो भी काफ़ी इंप्रेसिव है। दोस्तों आज हम बात करेंगे बजाज कंज्यूमर केयर कंपनी की, जो कि बजाज ग्रुप का एक पार्ट है। इस वीडियो के अंदर कंपनी का पूरा Fundamental Analysis करेंगे। उसके अलावा इस वीडियो के अंदर कंपनी की पूरी वैल्यूएशन भी करेंगे कि कंपनी आज की डेट में किस वैल्यू पे अवेलेबल हो रही है, कि क्या कंपनी ओवर वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड है। दोस्तों बात करते हैं बजाज कंज्यूमर केयर कंपनी की। तो कंपनी पर्सनल केयर और ब्यूटी केयर के प्रोडक्ट्स बनाती है। उसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के मेन ब्रांड की, तो कंपनी का मेन ब्रांड है Bajaj almond drops hair oil, जो कि बिल्कुल सुपर स्ट्रॉन्ग ब्रांड है कंपनी का। अगर हम बात करें इंडिया में, तो इंडिया में लाइट हेयर ऑयल्स की जो मार्केट है उसके अंदर ये क्लियरली मार्केट लीडर है और इसके पास आज ये में 62% ज़्यादा का मार्केट शेयर है। यानी कि जितने भी हेयर ऑयल्स, जो लाइट हेयर ऑयल्स है वो बिकते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा 62% का मार्केट शेयर है वो Bajaj almond drops hair oils का ही है। और कहीं ना कहीं आपने भी इस प्रोडक्ट को यूज़ करा होगा या फिर कहीं ना कहीं किसी को यूज़ करते हुए देखा होगा। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी की, तो कंपनी अपना एक सिंगल ब्रांड के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंसी कम करने के लिए समय समय पे अपने नए प्रोडक्ट्स भी लेके आती रहती है। और अभी फ़िलहाल कंपनी ने अपने कई सारे जो नए प्रोडक्ट्स हैं वो लॉन्च किए हैं, और वो है Bajaj 100% प्योर कोकोनट ऑयल, उसके अलावा Bajaj Amla aloe vera hair oil, Bajaj Brahmi Amla hair oil, Bajaj jasmine hair oil, Bajaj zero grey hair oil. इसके थ्रू कंपनी अपना और मार्केट रीच बढ़ाना चाहती है और एक सिर्फ एक प्रोडक्ट पर डिपेंडेंसी ना रख के कंपनी अपनी जो प्रोडक्ट रेंज है वो भी इंक्रीज करना चाहती है। उसके अलावा अगस्त 2013 में कंपनी ने skin care brand No Marks को भी एक्वायर किया है और इसके थ्रू अब company face wash, face cream, face scrub इस तरह के प्रोडक्ट्स की मार्केट में भी आ गई है। तो इस तरह से हम क्लियरली देख सकते हैं कि कंपनी का पास स्ट्रॉन्ग ब्रांड भी है और कंपनी काफ़ी एग्रेसिवली अपने प्रोडक्ट्स भी मार्केट में ला रही है। उसके बाद हम बात करें कंपनी के डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की, क्योंकि कंपनी एफएमसीजी प्रोडक्ट्स में डील करती है तो उसके लिए कंपनी के पास में एक बहुत बढ़िया और स्ट्रॉन्ग एक डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क होना जरूरी है, जिससे कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट रीच ले सके। <clears throat> तो उसकी भी अगर बात करें तो कंपनी के पास में 9000 से ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटर हैं, कंपनी के पास में 41 लाख से ज़्यादा रिटेल आउटलेट्स हैं जहाँ पे कंपनी के प्रोडक्ट्स मिलते हैं और पूरे ही इंडिया में पूरी पैन इंडिया कंपनी की प्रेजेंस है। तो इस तरह से हम देखते हैं तो कंपनी के पास प्रोडक्ट भी अच्छे हैं और कंपनी के पास में जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है वो भी काफ़ी अच्छा है। तो प्रोडक्ट वाइज और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क वाइज हम क्लियरली कह सकते हैं कि कंपनी एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है। और इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स की, तो हम किसी भी कंपनी के फाइनेंशियल चेक करने के लिए कंपनी का पाँच साल का डेटा लेते हैं और उसके ऊपर हम फिर देखते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स कैसे चल रहे हैं। तो यहाँ पे जो कंपनी का सबसे पहला पैरामीटर देखते हैं वो देखते हैं हम रिवेन्यू। तो 2017 से लेके 2021 तक कंपनी के जो रिवेन्यूज हैं वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज तो नहीं है, लेकिन काफ़ी स्टेबल है। कंपनी का 2017 में जो रिवेन्यू था वो लगभग 800 करोड़ रुपए का था, जो कि 2021 में 905 करोड़ रुपए का है, जबकि बीच में पेंडेमिक भी आया, सब चीज़ें हैं, लेकिन फिर भी काफ़ी स्टेबल इनके रिवेन्यूज हैं। उसके अलावा अगर हम अगला पैरामीटर देखते हैं फाइनेंशियल्स में तो वो है ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन। और इस कंपनी के बाद में बिल्कुल एक्सीलेंट ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन है। पिछले पाँच साल का हम डेटा देख रहे हैं तो कभी 64 परसेंट, कभी 65 परसेंट और 2021 में भी ये 61 परसेंट का इन्होंने ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन अपना मेंटेन किया है। इसका मतलब यही है कि कंपनी का जो रॉ मटेरियल है वो काफ़ी अच्छे रेटों पे खरीदती है, कंपनी का जो लेबर कॉस्ट है वो भी काफ़ी अच्छे से मेंटेन करती है, इसीलिए इस कंपनी के पास में इतने अच्छे ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन आ रहे हैं। उसके अलावा अगले पैरामीटर की बात करें तो वो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। अब ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में क्या होता है कि कंपनी ने ठीक है रॉ मटेरियल ले लिया, सब चीज़ कर ली, लेकिन जो एफएमसीजी प्रोडक्ट्स हैं इनको खास करके बहुत ज़्यादा एडवर्टीजमेंट की रिक्वायरमेंट होती है, बार बार लोगों के सामने अपने ब्रांड्स को कंपनी को प्रोड्यूस करना पड़ता है, तभी तक वो कंपनी जो है ज़्यादा अपनी रीच बढ़ा सकती है। तो इसलिए कंपनी के एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो उसकी वजह से कई बार कुछ कंपनी के जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो काफ़ी घट जाते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पे बजाज इस कंपनी का देखते हैं, बजाज कंज्यूमर केयर का, तो हमेशा पिछले पाँच साल में कभी 30 परसेंट, कभी 32 परसेंट और 2021 में भी जो इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो 26 परसेंट का आया है, जो बहुत ही बढ़िया ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है। उसके अलावा अगला जो हम पैरामीटर चेक करते हैं वो होता है फ्री कैश फ्लो। मैं खास करके नेट प्रॉफिट या फ्री कैश फ्लो के ऊपर कंपनी को जज करना ज़्यादा बेटर समझता हूं, क्योंकि नेट प्रॉफिट में कई बार क्या होता है कि कुछ कंपनियों को प्रॉफिट तो जनरेट हो जाता है, कई बार वो 100% जो है एनकैशमेंट नहीं हो पाती, कुछ बैड डेट्स हो जाते हैं, या फिर एनकैशमेंट होने के बाद भी कंपनी को वापस से वो पैसा अपनी कंपनी में री इन्वेस्ट करना पड़ता है कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए। तो अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो पिछले पाँच साल में हर साल कंपनी के पास में फ्री कैश फ्लो अवेलेबल है। इसका मतलब है कंपनी सारे खर्चे करने के बाद भी काफ़ी अच्छे से पैसा अपने पास रख पा रही है। 2017 में कंपनी के पास में एक सौ छिहत्तर करोड़ रुपए का फ्री कैश फ्लो था, जो कि 2021 में बढ़ के 234 करोड़ रुपए हो गया। फ्री कैश फ्लो का मतलब ये होता है कि वो पैसा जो कंपनी के पास में फ्री पड़ा है, चाहे तो वो उससे डिस्ट्रीब्यूट करके डिविडेंड बांट सकती है या फिर वो अपने पास रख सकती है कल को किसी और फर्दर किसी कंपनी को एक्वायर करने के लिए। लेकिन ये वो पैसा है जो सारा काम खत्म होने के बाद कंपनी के पास में फ्रीली अवेलेबल है। तो ये पैसा हमें कंपनी की एक बेटर पिक्चर प्रोवाइड करता है नेट प्रॉफिट की जगह।
उसके बाद में अगला जो हमारा पैरामीटर है वो है डेट बाय इक्विटी रेशो। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रेशो है और किसी भी कंपनी को जज करने के लिए हमेशा हमें खास तौर पे इस रेशो को जरूर देखना चाहिए। क्यों? इसका मतलब होता है कि कंपनी ने कितना डेट लिया हुआ है, कितना लोन लेकर अपना बिजनेस कर रही है और अपना खुद का और इन्वेस्टर्स का पैसा कितना लगा रखा है। क्योंकि जब कंपनी हाई लोन लेती है तो हाई इंटरेस्ट की उसके पास लायबिलिटी आ जाती है और कई बार अगर कंपनियों में कुछ प्रॉब्लम आ जाती है तो उस वजह से कंपनी कोलैप्स हो जाती है, क्योंकि जो बैंकर्स हैं उनको तो इंटरेस्ट चाहिए चाहिए, आपका बिजनेस कैसा चल रहा है कैसा नहीं चल रहा उनको इस बात से कोई मतलब नहीं होता। लेकिन हम बात करें अगर बजाज कंज्यूमर कंपनी लिमिटेड की, तो यहाँ पे इनका डेट बाय इक्विटी लगभग जीरो है। इसका मतलब कंपनी ने कोई भी डेट नहीं लिया हुआ, सारा का सारा अपना और इन्वेस्टर्स का पैसा कंपनी ने इन्वेस्ट किया हुआ है। उसके बाद में अगला पैरामीटर है रिटर्न ऑन इक्विटी कि ठीक है कंपनी अपना अच्छा प्रॉफिट जनरेट जनरेट कर रही सब चीज़ें हैं, लेकिन जो इन्वेस्टर्स कंपनी से अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं कंपनी उनको कितना रिटर्न दे रही है। तो यहाँ पे हम देखते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी, तो लास्ट ईयर कंपनी ने 30% का रिटर्न ऑन इक्विटी दिया है। यानी कि अगर हम बात करें 15% ज़्यादा अगर कोई कंपनी रिटर्न ऑन इक्विटी देती है तो उसको काफ़ी अच्छी कंपनी माना जाता है। यहाँ पे तो जस्ट डबल की रिटर्न है और सिर्फ पिछले साल की नहीं है, अगर पिछले पाँच साल का डेटा हम देखते हैं तो 39% का रिटर्न ऑन इक्विटी है, जो कि बहुत ही बढ़िया एक्सीलेंट है। तो पहले हम देखा product wise market share wise काफ़ी अच्छी कंपनी है। उसके अलावा अगर हम फाइनेंशियल्स भी अब चेक कर रहे हैं तो इसमें भी काफ़ी कंपनी में स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल्स हैं। कंपनी के पास प्रॉफिट मार्जिन भी अच्छा है, कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो भी है, कंपनी के रिटर्न ऑन इक्विटी भी काफ़ी अच्छे हैं। तो इस तरह से अभी तक तो बात होगी कंपनी के सब चीज़ें बढ़िया हैं, लेकिन हमें अब ये डिसाइड करना है कि कंपनी किस वैल्यूएशन पे मिल रही है। अगर अच्छी कंपनी भी है हम उसको महंगे प्राइस पे खरीदेंगे तो हमें कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि हम ऑलरेडी उसके लिए प्रीमियम पे करेंगे। तो वैल्यूएशन हम देखते हैं, तो किसी भी, अब हम बात करते हैं फिर वैल्यूएशन की। तो किसी भी कंपनी की वैल्यूएशन करने के लिए मैं उसको फ्री कैश फ्लो पे वैल्यू करता हूं। और यहाँ पे अगर हम बात करें कंपनी के तीन साल के फ्री कैश फ्लो के एवरेज की, तो वो आता है 190 करोड़, और उसके हिसाब से जो कंपनी की फेयर वैल्यू निकलती है वो आती है 9,500 करोड़ रुपए। यानी कि अगर हम पूरी की पूरी बजाज कंज्यूमर केयर कंपनी खरीदना चाहते हैं तो 9,500 करोड़ रुपए हमें देने होंगे, और जो कंपनी के पास में फ्री कैश फ्लो अवेलेबल हो रहा है वो सारा का सारा हमें मिल जाएगा। बट बात ये आती है कि हमें अभी पूरी कंपनी तो नहीं खरीदनी है, हमें कंपनी कुछ शेयर खरीदनी है। तो जो फेयर वैल्यू है उसके हिसाब से हम पर शेयर की अगर वैल्यू निकालते हैं तो वो आज की डेट में निकलती है छः सौ इकतालीस रुपये। यानी कि अगर हम छः सौ इकतालीस रुपये पर शेयर के हिसाब से Bajaj consumer care limited company में इन्वेस्ट करेंगे तो हम कंपनी को फेयर वैल्यू देंगे कि ठीक है कंपनी इतना पैसा कमाती है तो इतना पैसा इनका बनता है। बट क्योंकि हम लोग, खास करके मैं अगर अपनी बात करूं या अपने फॉलोअर्स की बात करूं, तो हम लोग वॉरेन बफेट सर के फॉलोअर हैं। तो वॉरेन बफेट सर हमेशा ये बोलते हैं कंपनी कितनी भी अच्छी हो, हमें हमेशा थोड़ा प्रॉफिट, अपना जो मार्जिन ऑफ सेफ्टी है उससे कंपनी को खरीदना चाहिए। अगर हम पूरे पैसे दे कंपनी को खरीदेंगे तो हमने जो भी अब तक रिकॉर्ड चेक किए वो क्या है, वो पास रिकॉर्ड है। हो सकता है फ्यूचर में कोई कंपटीशन आ जाए, कोई बात आ जाए, तो हमें ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है। तो उसके लिए जो भी कंपनी की फेयर वैल्यू है उससे 50% पे हमें कंपनी के शेयर खरीदने की कोशिश करनी चाहिए।
तो छह सौ इकतालीस रुपये के हिसाब से मार्जिन ऑफ सेफ्टी बनता है तीन सौ बीस रुपये, यानी अगर हम तीन सौ बीस रुपये पर शेयर पे कंपनी को खरीदेंगे तो एक तरीके से हम फिफ्टी परसेंट वैल्यू पे उस कंपनी को खरीद रहे हैं और हमारा जो रिस्क है वो काफ़ी हद तक कवर हो जाता है। लेकिन अगर हम बात करें आज की करंट शेयर प्राइस की बजाज कंज्यूमर लिमिटेड की, तो वो सिर्फ एक सौ तिरासी रुपये पर शेयर पे अवेलेबल है, यानी कि जो तीन सौ बीस रुपये का हम अपना मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेकर चल रहे हैं उससे भी आधे दामों पे आज में कंपनी हमें अवेलेबल है। तो ये बहुत अच्छा टाइम है, अगर हम चाहें तो इस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल ग्रैब कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन ये नहीं है, मैं सिर्फ एजुकेशन और इन्फॉर्मेशन पर्पस से आपको बता रहा हूँ। आपको इस कंपनी में इन्वेस्ट करना है नहीं करना उसके लिए अपना आप रिस्क प्रोफाइल अच्छे से चेक कीजिए। अगर आप किसी फाइनेंशियल एडवाइजर के थ्रू करना चाहते हैं तो आप उनसे एडवाइस लीजिए, तभी इस कंपनी में इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि चाहे कितना भी अच्छा डेटा हो हमेशा रिस्क कहीं ना कहीं इन्वॉल्व रहता है। तो इस तरह से आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको पूरी डिटेल में सारी चीज़ें बता दी हैं, कंपनी के फाइनेंशियल्स भी अच्छे हैं, कंपनी के प्रोडक्ट्स भी अच्छे हैं और वैल्यूएशन भी काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही है। तो इसलिए अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको ऐसी वीडियो सबसे पहले मिलती रहे।